तो हेलो गाइस, मेरा नाम है भाविक चौहान और Mad Engineer में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको ऐसी दो ट्रिक बताने जा रहा हूँ जो आपके बहुत काम आने वाली। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। तो जो सबसे पहला ट्रिक है वो ये है कि आप android टू android और android टू कीपैड वाले फ़ोन को चार्ज कर सकते हो। यहाँ पे मेरे पास एक android है और एक कीपैड वाला फ़ोन है। तो आज मैं आपको इसी से ही बताऊंगा कि आप इसे चार्ज कैसे कर सकते हो। आप एक android से दूसरे android और दूसरे android से पहले वाले को चार्ज भी कर सकते हो। यहाँ पे मेरे android का स्क्रीन टूटा हुआ है तो मैं इसको पहले निकाल लेता हूँ। इसका जो ट्रिक है वो मैं आपको सेकंड नंबर पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले चार्ज करने के लिए आपको चाहिए एक डेटा केबल। तो डेटा केबल को सबसे पहले उस फ़ोन में डाल देना है जिसको चार्ज करना है। तो मैं यहाँ पे मेरे को ये छोटा वाला फ़ोन चार्ज करना है। तो आपको यहाँ पे एक और चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी जो कि है OTG cable. OTG को सिंपली डेटा केबल से अटैच कर लेना है। अटैच हो जाने के बाद OTG का जो माइक्रो USB port जो मेल वाला है उसको आपको android के फीमेल वाले माइक्रो USB port में अटैच कर लेना है। यहाँ पे ये अटैच हो गया है। चलो देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो छोटा वाला फ़ोन है वो चार्ज होने लगा है। अगर आपके पास दो android है तो आपको ये छोटे वाले फ़ोन की जगह दूसरे android को अटैच कर लेना है एंड OTG और डेटा केबल को उल्टा लगा देना है। तो जो कीपैड वाली जगह पे जो फ़ोन है यहाँ पे आपने जो फ़ोन लगाया होगा वो ये बड़े वाले टैबलेट को चार्ज करने लगेगा। और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जिस फ़ोन से आप चार्जिंग ले रहे हो उसका चार्जिंग परसेंटेज है वो ज़्यादा होना चाहिए कंपेयर टू जिसमें आप चार्जिंग करने वाले हो। तो दूसरे नंबर का जो ट्रिक है वो ये है कि Touch pad टूट गया है किसी भी android का तो आप उस पर काम कर सकते हो। यहाँ पे मैंने Touch pad निकाली है जिसे कि आपको सही तरह से दिखाई दे। तो सबसे पहले आपको एक चाहिए OTG। OTG को सिंपली अपने android से अटैच कर लेना है। एक और चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ेगी जो कि है एक Mouse. आपको सिंपली Mouse के USB port को OTG से कनेक्ट कर लेना है।
कनेक्ट हो जाने के बाद आपको ये चेक कर लेना है कि आपके Mouse वर्क कर रहा है या नहीं। आपको सिंपली Mouse को उल्टा कर लेना है और देख लेना है कि रेड लाइट ब्लिंक कर रही है या नहीं। अगर आपकी रेड लाइट ऑन नहीं हो रही है तो आप android के सेटिंग में जाके आपको USB का जो सेटिंग होता है वो अनेबल कर देना है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि ये android में काम कर रहा है। तो यहाँ से आप अपने फ़ोटोज़ वगैरह ले सकते हो या फिर कोई भी काम कर सकते हो अगर आपका टच स्क्रीन टूट गया है और कोई भी रास्ता नहीं है तो। I hope आपको मेरी ये दो ट्रिक पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को Like कीजिए और चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE कीजिए और हाँ, कमेंट करना मत भूलना यार। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।